जय हिंद दोस्तों, मुंबई के माटुंगा में कार में आग लगने की वजह से दो भाइयों की दुखद मौत हो गई। कार में कुछ अन्य लोग भी मौजूद थे जिन्हें रेस्क्यू तो कर लिया गया, लेकिन वो भी काफ़ी जल गए हैं और उनका इलाज अस्पताल में चल रहा है। तो दोस्तों, ये थी मुंबई मीरा भाईंदर से जुड़ी आज की पहली बड़ी खबर। मैं आपको दूसरी खबर बता देता हूँ। दूसरी खबर ये है कि शिवसेना मीरा भाईंदर द्वारा उत्सव मंगलागौर ये कार्यक्रम का भव्य आयोजन किया गया। इस आयोजन में बड़ी संख्या में महिलाएं शामिल हुई और ऑफ कोर्स ये आयोजन करने में विधायक प्रताप सरनाइक का बहुत बड़ा योगदान रहा। तीसरी खबर ये है कि मुंबई मीरा भाईंदर थाने सहित कई जगह पर चोरी को अंजाम देने वाले आरोपी को MHB police station ने गिरफ्तार किया है। ऐसा बताया जा रहा है कि आरोपी पर 50 से ज्यादा केस दर्ज है। चौथी खबर यह है कि मुंबई गुवाहाटी फ्लाइट में महिला के साथ छेड़छाड़ करने के आरोप में एक व्यक्ति पर मामला दर्ज किया गया है। ऐसे इंसिडेंट इन दिनों काफी सुनने में आ रहे हैं कि फ्लाइट में छेड़छाड़ की जा रही है महिला के साथ। पांचवी खबर यह है कि महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने एक बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि मुंबई को यूनियन टेरिटरी बनाने का एजेंडा है सरकार का, केंद्र सरकार का। ये बात उन्होंने आने वाले दिनों में जो संसद का विशेष सत्र होने वाला है उसके संबंध में कही है। तो दोस्तों, ये थी मुंबई मीरा भाईंदर से जुड़ी आज की 5 बड़ी खबरें। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूँगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.